हेलो स्टूरेंज कैसे हैं आप सभी उम्मीद करती हूं बहुत अच्छे होंगे मेरा नाम है प्रियंका और आप सब का बहुत-बहुत स्वागत है मैगनेट ब्रेंस इंदी मीडियम पर आपको मलते हैं 6-12 क्लास तक के सभी विश्यों के हाई क्वालिटी कॉंटेंट इसके साथ ही मैगनेट ब्रेंस इंदी मीडियम आपको प्रोवाइट कराता है ना सिर्फ CBSC बोर्ट बलके अदर स्टेट्स बोर्ट जैसे के MP बोर्ट, UP बोर्ट, डली बोर्ट, बिहार बोर्ट, राजस्थान बोर्ट जैसे बोर्ट के भी fully organized courses और ये सबी courses आपको मलते हैं बिल्कुल free of cost, मतलब कि आपको इसके लिए किसी भी तरह की कोई भी payment करने की जरूरत नहीं होती है अगर आप हमसे e-notes और e-books भी लेना चाहते हैं तो उसकी link आपको नीचे दिये हुए description box में मिल जाएगी तो चलिए इसी जानकारी के साथ शुडू करते हैं आज की class और आज हम क्या पढ़ने वाले हैं तो हम पढ़ रहे हमारा part 9 जिसका नाम है द्यानिक जीवन में प्रिथकरन की विधियां और आज हम इसके दो टॉपिक करने वाले हैं जिसका नाम है अवसाधन वाले निस्तारण विधी और एक टॉपिक होने वाला है निस्यंदन तो इन दोनों टॉपिक के बारे में आज हम बात करेंगे तो चलो वही बिना देरी करें फटाफट से टॉपिक की तरफ चलते हैं लेकिन आपको करना एक छोटा सा काम की चलदी से वीडियो को लाइक कर दीना है साथ में ही शेयर भी कर दीना है तो देखो चाई बनाने के बाद आप चाई की पत्यों को कैसे अलग करते हैं, यह तो जाहिर से बाते कैसे करते होगे, बताओ चोटा इस परश्ट है चालनी के द्वारा हम चाय की पतियों को अलग करते हैं यदि हमारे पास चालनी नहीं है तो भी हम अधिकांश चाय की पतियों को अलग कर सकते हैं हम उपर का पानी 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 वाला चाय चाय वाला भाग रख सकते हैं पती-पती नीचे रह जाएगी, ऐसे भी तो कर सकते हैं। चाय वाले बर्तन को कुछ समय के लिए स्थिर छोड़ दें। और फिर चाय को धीरे-धीरे कप में उडेल लें। तब चाय के पतिया नीचे रह जाएगी। जैसा कि यहाँ पर हम देख रहे हैं। तो यह हम क्या कर रहे हैं। यहाँ पर हम अवसादन और निस्तारन प्रक्रिया का प्रयूग कर रहे हैं। ठोस और द्रव के मिश्रण में भारी अव्यव नीचे बैट जाता है। तो इस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं। इसको हम अवसादन कहते हैं यानि कि सेडिमेंटेशन कहते हैं और जब बरतन को तिर्चा करके द्रव को या जल को हटाया जाता है तो ये प्रक्रिया क्या कहलाती है निस्तारण यानि कि डिकेंटेशन कहलाती है तो इस प्रकार से हम दोनों प्रक्रिया को एक ही प्रक्रिया मे कर लेते हैं ठीक है कैसे कि कुछ देर तक उसको छोड़ दें तो उसमें जितने भारी अवयव होंगे वो क्या होंगे नीचे बैठ जाएंगे तो यह क्या हो गया यह हो गया अवसादन और जब अवसादन हो जाएगा तो हम उपर की शुद्ध शुद्ध चीज को जब अब निस्तारण की प्रक्रिया से पूरी तरह चाय की पतियां चाय से अलग नहीं होती हैं इसका अर्थ यह है कि इसको अलग करने के लिए यह उप्युक्त विधी नहीं है मतलब कि हम लगभग लगभग काम तो कर लेते हैं लेकिन इसको इतनी भी उप्युक्त विधी हम न निकाल दिया जाता है और जो बच्ची हुई बचा हुआ अनाज है जो हमारे काम की चीजे हैं उनको हम साइड में कर लेते हैं तो यह भी यहां पर भी अवसाधन और निस्तारन प्रक्रिया का प्रयोग होता है अब अगर हम चाय की पति वाला बात करें तो यहां पर अगर और चाय चाय जो है वो पूरी नीचे कप में आ जाती है तो चाय से चाय के पतियां प्रतक करने की इस प्रक्रिया को हम क्या कहेंगे इसको हम निस्यंदन यानि की फिल्टर करना कहते हैं क्या मटमेले जलके निस्यंदन के लिए चाय की चालनी का उपयोग कर सकते हैं अब द आफ कर सकते हैं, बताईए, साथ ही मटमेले जल को कपड़े के टुकड़े से भी छानने का प्रयास कीजिए और अंतर देखे, अब अगर इससे आपका काम नहीं हो रहा हो, तो एक और काम कर सकते हैं, कि आप एक कपड़े का टुकड़ा लीजिए, और उसको रखे और उससे उ सफेद दिखाई दे रहा है, कपड़े के टुकड़े की बुनाई में धागों के भी छोटे-छोटे रंध्रिया छिद्र होते हैं, कपड़ों के इन छिद्रों का उप्योग छानने के लिए किया जा सकता है, प्राचीन काल में भी लोगों ने इस पद्धती को अपनाया, ल मुझे कपड़े की कितनी परतों का उप्योग करना होगा, क्योंकि एक परत से तो पानी शुद्ध हो ने रहा, क्या मुझे दो-तीन और परत लगाने चाहिए, ताकि पानी बहुत शुद्ध हो जाए, यदि जल एक बार छाननी के बाद भी गंदा है, तो अशुद्धियां फिल्टर पत्र का उप्योग करके अलग की जा सकती हैं, जिसमें और भी छोटे रंधर या छिद्र होते हैं, तो हो सकता है कि अगर हम उस पानी को कई सारी मूटी परत लगा कर करें, तो उससे क्या होगा, क्योंकि कपड़े के छिद्र में बहुत छोटे छोटे रंधर होते और हर अंदर में अगर फसता जाएगा तो हो सकता है थोड़ा पानी शुद्ध हमको मिल सकता है लेकिन पूरी तरह शुद्ध मिले, इसका हम नहीं कह सकते उसकी जगेए पर हम प्रयूग कर सकते हैं फिल्टर पत्र का क्योंकि filter पत्र में बहुत ही जादा छोटे छोटे छिद्र होते हैं, इतने जादा छोटे छिद्र होते हैं, कि वो पानी को बहुत धीमी गती से नीचे ले जाते हैं, लेकिन उसमें से वो सारी अशुधियों को दूर कर देते हैं, मतलब यहाँ पर निस्यंदन जो है, वो बह जाती है, वो क्या हो जाती है, दूर हो जाती है, ठीक है, क्रिया के लाब 9.4 देखेंगे, इसमें चित्र 9.10 में दिखाए अनुसार, आप स्वयम फिल्टर पत्र को मोड़ कर उसका एक शंकू बनाने का प्रयास करें, यहाँ पर देखे एक फिल्टर पत्र है, जो यह कुछ इस प्रकार से होता है, आपके लैब्स में मिल जाएगा, इसको इस तरह से मोड करके आपको एक शंकू कार एक कौन जैसा शेप बनाना है, ठीक है, फिर इसे एक शंकू कार फ्लास्क पर रखी कीप के अंदर रखें और इसमें मटमेला पानी डाले, आपने क्या व्लोकन किय क्या मिट्टी के कड फिल्टर पत्र से होकर निकल जाते हैं, कीप से निकलने वाला जल शंकू कार फ्लास्क में इकत्रित हो जाएगा, अब देखें यहाँ पर ये कीप है, इसमें आपको शंकू कार फिल्टर पत्र को रखना है, इसमें पानी डालना है और नीचे एक फ्ला चला जाएगा तो यहीं जैसे आप पूछ रहे हैं कि क्या मिट्टी के कड़ फिल्टर पत्र से होकर निकल जाएंगे तो नहीं निकल पाएंगे ठीक है आपको फिल्टर पत्र पर अवशेश के रूप में मिट्टी और शंगा क्वार फ्लास में निस्यंद के रूप में स्वच जल मिल जाएगा तो यह क्रिया कलाप आप स्कूल में करके देख सकते हैं और सिर्फ यह बताने वाली बात नहीं है इसे आप खुद करके देखेंगे तो आपको बहुत अच्छे से चीज़े समझ भी आएंगी साथ में याद भी रहेगा कि हां हमने मटमैला पानी लिया और जब उसको हमने फिल्टर पत्र से गुजारा निकाला निस्यंदन किया तो वहां पर हमको बिल्कुस स्वच्छ जल प्राप्त हो गया ठीक है और भी जाने में देखें फिल्टर पत्र के अतिरिक्त का पास चार कोल रेत इत्यादी अनेक सामगरियों का उपयोग निस्यंदक के रूप में किया जा सकता है निस्यंदक का चुनाव प्रथक की जाने वाली सामगरियों के कड़ों के आकार पर न पार्ट की पांच भी क्रिया कलाब है इसमें यह कहते हैं कि अपने आसपास के किसी तालाब से थोड़ा सा जल इकत्रित कीजिए उस जल में कुछ अवांशित पदार्थ दिखाई देते हैं क्योंकि तालाब का जल तो वैसे भी थोड़ा सा अशुद्ध होते हैं उसमें हमें अवांशित पदार्थ दिखाई देंगे कम लागत की सामगरियों का उपयोग करके जल के निस्यंदन के लिए एक कारी-कारी मॉडल की उजना बनाएं और इसका निर्माड करें तो अब ये क्रिया कलाब तो आप कर सकते हैं भी एक मॉडल तयार करें जिसमें कम लागत हो ज कुछ नई चीज सीखने को मलती है इसमें हमें तो जो टी बैग होते हैं चाय की पत्ति की थैली होती है ठीक है पहले रेशम जैसे मुलायम कपडों से बनाई जाती थी क्योंकि ये चाय की पत्ति को रोक लेती थी और जल इनके आरपार निकल सकता था रेशम मजबूत होने क कारण गरम जल के संपर्क में आने पर फटता नहीं था बाद में लोग जाली या फिर मलमल के कपड़े का उपयोग करने लगे अंत तह उन्होंने फिल्टर पत्र का उपयोग करना आरम किया जिससे आज कल अधिकांश टी बैग बनाए जाते हैं तो देखे किस प्रकार से पहल होते हैं वो किस से बनाया जाते हैं उनको फिल्टर पत्र से बनाया जाता है तो देख सकते हैं किस प्रकार से ये टी बैक्स को हम बनाते हैं और इनका प्रयोग होता है चिक है और इसी के साथ यहां पर हमारे टॉपिक भी क्या हो जाता है खतम हो जाता है हमने इसको काफी अ वेब साइट और एप्लिकेशन के साथ मैगनीट ब्रेंस है इंडिया का नंबर 100% फ्री ओनलाइन एजुकेशन प्लैटफर्म अगर आप हमसे नोट्स और इबुक्स भी लेना चाहते हैं तो इसकी लिंक आपको नीचे दिये हुए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी इसी के साथ हमारे पास है आपके लिए कई सारे टॉप कोरसे जो किहाँ स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहे हैं और ये सबी टॉप कोरसे आपको मलते हैं High Quality Education के साथ English और Hindi दोनों ही मीडिया में साथ ही इन courses के लिए आपको किसी तरह का कोई payment नहीं करना पड़ता क्योंकि सभी top courses आपको उपलब्ध कराये जाते हैं 100% free of cost अगर आप हम से other social media platform पर भी जोनना चाहते हैं तो आप हमें follow कर सकते हैं Facebook पर Instagram पर Twitter पर WhatsApp पर भी तो अगर आपको आज को वीडियो इच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें दोस्तों को शेयर करें और चैनल को सब्स्राइब करना ना भूले मिलते हैं नेक्स टॉपिक के साथ तब तक के लिए बाइबाई